हाय गाइस गुड मॉर्निंग तो कैसे हैं आप? मेरी सुबह हो गई अस्सलाम वालेकुम। मैं चाय पी रही हूँ, मेरी चाय बन चुकी है। आप कैसे हैं गाइस? उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। पी लो पी लो चाय।
किसके
पी चुके रख दो हाँ साइड में। ये देखिए गाइस इनको देखिए। क्या कर रहे हो?
लेता है।
क्या कर रहे हो?
स्कूल जाएगा।
तुम क्यों बोल रहे हो? उसको स्कूल जाएगा?
हाँ।
अच्छा बता दो हम स्कूल जाएँगे।
हाँ?
बता दो। हम्म बोल दो स्कूल जाएँगे।
हम भी स्कूल जाएँगे।
हम्म ठीक है, दोनों को साथ में भेज देंगे। तुमको बैग दे देंगे और उस बैग में अफान को डाल देंगे, ठीक है ना? बात करो। इधर फ़ोन में बात करो। बात करो। अच्छा बोलो। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। मेरे को क्यों देख रहा है? बंदर।
<laughs>
yoga yoga मंत्र योगा। ए, तुम मुँह में लगाए हो क्या लगाए हो क्या खाए हो क्या खाए हो?
बेट
ब्रेड खाए हो और क्या खाए हो?
चाय भी है।
चाय पियो कि दूध पिए हो?
हाँ।
क्या पिए हो?
दूध पिए है।
दूध पिए हो?
हम्म।
अच्छे से करो हाँ वेरी गुड ऐसे योगा किया जाता है। फिर से करो। हाँ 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 वेरी गुड फिर से करो योगा। ये देखिए ये देखिए, इसका योगा शुरू है। हाँ babaramdev का योगा है बाबू। <laughs> ये देखिए, ये कैसे योगा कर रहा है, ये। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो चाय वाय पी के मैं फ्री हो गई थी। तो कल मैंने इसका जो गद्दा होता है ओढ़ने वाला, उसका मैंने कवर निकाल दिया था धोने के लिए, तो आज सूख गया। तो मैंने सोचा जब बिस्तर बिस्तर सही कर रही हूँ बेड को तो उसका भी कवर लगा दूँ, नहीं तो गंदा हो जाता है गद्दा वगैरह। तो वही मैं लगा रही हूँ गाइस, और मुझे उतना अच्छा आता नहीं है क्योंकि मुझे थोड़ा सा नहीं बनता, मैं नहीं लगा पाती हूँ, फिर भी मैं ट्राई कर रही हूँ। वैसे मेरे हस्बैंड लगा देते थे, लेकिन कभी कभी मुझे भी करना चाहिए वो सारी चीज़ें, जो नहीं आता तो सीखना चाहिए, तो वही मैं ट्राई ले रही हूँ। तो आप देख पा रहे हैं थोड़ा सा ज़्यादा उलझ रही हूँ उसी में, बट मैं लास्ट में कर दूँगी धीरे धीरे करके। और आप कैसे हैं गाइस? उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ।
और मैं लगी हूँ कामों में, यही मेरा काम है। सबसे पहले तो मैं सोची कि बिस्तर ही झाड़ दूँ, क्योंकि उस पर रात में जो भी थोड़ा बहुत डस्ट आ जाता है पैर वैर का या झड़ के तो सबसे पहले वही झाड़ दूँ, फिर झाड़ू वगैरह लगा दूँगी। तो वही मैंने सुबह उठते ही मतलब चाय वाय जब मैंने पी लिया, बाबू को मालिश कर लिया, उसके बाद मैं बिस्तर ही सही करने लगी। ओके तो आप देख पा रहे हैं, मैंने एट लास्ट अपने <laughs> गद्दे को सही कर दिया है। तो कैसा लगा गाइस? थोड़ा उलझा हुआ काम था मेरा। तो गाइस, मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि जिस तरह आप मेरे वीडियो में कमेंट करते हैं तो उसी तरह आप मेरे वीडियो को लाइक भी कर दिया करिए और उम्मीद करती हूँ कम से कम आप दो चार मिनट उसे देखा करिए। वैसे ही मैं बहुत लंबी वीडियो डालने की कोशिश नहीं करती हूँ, लेकिन जितना भी डालती हूँ तो बस इसी उम्मीद से डालती हूँ कि कम से कम अगर मैंने आठ मिनट का वीडियो डाला है तो कम से कम तीन मिनट, चार मिनट उसे देख लें आप तो मुझे अच्छा लगेगा। तो बस यही है गाइस कि मेरी वीडियो को कम से कम इतना देख लिया करिए। Okay, bye, thank you. Guys, अब मैं बनाऊंगी दोपहर का टाइम है तो चने का साग बनाऊंगी। तो चलिए बना लेती हूँ चने का साग। तो उसको बनाने के लिए मैंने ये सारी चीज़ें रखा है, लहसुन, अदरक और ये मेथी, मिर्ची और हींग। ये मैंने ऑयल डाल दिया है, ऑयल में मैं डाल दूँगी ये सारी चीज़ जो मैंने सामने रखा था पूरा। उसके बाद इसको ब्राउन कर डालूँगी अच्छे से। तो ये देखिए हो गया है मेरा ब्राउन। अब मैं इस पर डाल देती हूँ बड़ी। तो मैंने बरी भी डाल दिया है और मैंने उड़द की दाल और चावल को पहले से धो के रखा था, उसे भी डाल दूँगी, नमक डाल दूँगी। उसके बाद जब ये अच्छी तरह भुन जाएंगे तो उसमें मैं डाल दूँगी पानी। फिर पानी डालने के बाद जब पानी मेरा खौलने लगेगा तो फिर मैं डाल दूँगी जो मैंने चने का साग पहले से ही धो के रखा है वो डाल दूँगी और लगवा दूँगी सीटी। तो चार पाँच सीटी लगवाने के बाद कुकर को खोल दूँगी। उसके बाद मैं दिखाती हूँ कि मेरी भाजी ये देखिए पक चुकी है। चने का साग मेरा अच्छी तरह पक चुका है, खाने के लिए रेडी हो गया है। गुड इवनिंग गाइस। तो आज इवनिंग में बन रहा है मेरा, क्या बन रहा है, फ़िश करी। तो तो गाइस चलिए बनाते हैं फ़िश करी। तो इस पर मैंने फ़िश को वॉश करके इस पर हल्दी और नमक और मिर्ची डाल के रख दिया था कुछ टाइम तक। उसके बाद इसको कर दिया है फ्राई। फिर पीस लेती हूँ मसाला। तो ये सारी चीज़ों का पेस्ट बनाऊंगी, अदरक, लहसुन, मिर्ची, प्याज का पेस्ट बना के रख दूँगी। फिर मैंने थोड़ा सा जीरा और काली मिर्च भी भून के उसको भी पीस लूँगी। उसके बाद चलिए तेल डाल दूँगी और तेल के बाद जो मैंने पेस्ट तैयार किया था उसको डाल दूँगी। और जब ये थोड़ा ब्राउन हो जाएगा तो उसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा धनिया।
उसके बाद डाल दूँगी थोड़ा सा जो काश्मीरी मिर्च होता है, उसे डाल दूँगी। और फिर डाल दूँगी थोड़ा सा मीट मसाला। उसके बाद अच्छे से भून डालूँगी। जब ये अच्छी तरह ब्राउन हो जाएगा तो उसके बाद देखिए मैं क्या करती हूँ, ये ब्राउन हो चुका है। आप देख पा रहे हैं, उसके बाद जो मैंने पेस्ट बताया था ना जीरा और काली मिर्च को भून के और उसको पीस के उसको भी डाल दूँगी इसी में ये। फिर उसके बाद और अच्छे से ब्राउन कर डालूँगी। उसके बाद हल्दी और नमक जो वीडियो में नहीं दिखाया गया है, वो भी डाल के फ्राई कर दूँगी। जब भुन जाएगा तो पानी डाल दूँगी। और उसके बाद थोड़ा जब ये देखिए खौलने लगा है, इस पर मैं फ़िश डाल दूँगी, जो मैं फ़िश तैयार की थी फ्राई करके। और उसको दस मिनट के लिए ढक दूँगी। उसके बाद ओपन करके कोरिएंडर लीफ डाल दूँगी, धनिया की पत्ती डाल दूँगी, ओके। तो गाइस, मेरा वीडियो आपको कैसा लगा है, प्लीज़ कमेंट करिएगा। Okay, bye.